नमस्ते दोस्तों, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे टीचिंग प्लेटफॉर्म SIKSHA CITY पे। तो देखिए, मैंने आपको बोला है कि groupd के एग्जाम्स आपको पास हैं और भी बहुत सारे एग्जाम्स आपके अनाउंस हो चुके हैं। तो उन सारे एग्जाम्स के लिए मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट एक टॉपिक, ऐसा टॉपिक प्रेजेंट कर रहा हूँ जिसको जनरल, जनरल अवेयरनेस के तहत आएगा, जो कि करंट के क्वेश्चंस आपको बताएगा, जहाँ से एक नंबर तो कंफर्म पूछा ही जाना है। आपको भी पता है कि एक नंबर कंफर्म पूछा जाएगा ही जाएगा किसी भी हाल में इन टॉपिक से। तो मैं आपको यही कहूँगा कि टॉपिक अगर आपको अच्छा लगता है, वीडियो आपको अच्छी लगती है, तो इसे लास्ट तक देखिएगा और उम्मीद करता हूँ कि आप इसे लास्ट तक देखेंगे, ठीक है। और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि ज़्यादा और वेरी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रेजेंट करूँ, ठीक है। और बाकी जो भी चीज़ें होती हैं फॉर्मेलिटीज़ वो आप पूरी कर दीजिएगा, यानी सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना। चलिए पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। चर्चित राष्ट्रीय महिलाएं 2021-22 में जो कि आपको पूछी जा सकती हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि सेल की पहली महिला चेयरमैन कौन है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक नंबर का क्वेश्चन जो कि आपको पूछा जाएगा कि who has become the first women in chairman of SAIL, Priyanka Mohite, Arya Rajendran, Soma Mandal या फिर भावना कांत। तो देखिए जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएंगे आपके यहाँ पे सोमा मंडल। ध्यान रखिएगा कौन हो जाएंगी, सोमा मंडल, जो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। और आपको पता है कि अगर हेडक्वार्टर पूछा जाएगा सेल का तो वो कहाँ पे हो जाएगा भाई, न्यू दिल्ली में। स्टैब्लिशमेंट सेल की कब हुई थी ये भी पूछा जाता है आपको कभी-कभी, तो हुई थी 1954 में। कब हुई थी, तो वो हुई थी 1954 में। एक नंबर का क्वेश्चन है जो कि आपको कंफर्म पूछा जाएगा सेल, और कई आपके जितने भी एग्जामिनेशन इधर बीच हुए हैं सब में पूछा भी गया है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। यहाँ पे सोमा मंडल आप देख भी रहे हैं। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, देश का सबसे युवा मेयर कौन सी महिला बनी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपको पूछा जा सकता है। हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपको पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपको बनते ही बनते हैं, ठीक है। Which women has become the youngest mayor of the country, Priyanka Mohite, Arya Rajendran, Soma Mandal या फिर भावना कांत। तो सोमा मंडल को तो आपने ऐसे ही एलिमिनेट कर दिया, जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन हो जाएंगी, आर्या राजेंद्रन हो जाएंगे। और ये कहाँ से बनी है भाई, तो ये बनी है तिरुवनंतपुरम से। ध्यान रखिएगा तिरुवनंतपुरम नगर निगम की ओर, अ, की जो है ये मेयर, जो कि सबसे यंगेस्ट मेयर है, जो कि आपको पूछी जा सकती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब, अ, जो है कि ये 22 साल की हैं, अ, जो मेयर बनी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि आपको पूछी जा सकती है। और ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी था कि देश की सबसे कम उम्र की मेयर कौन बनी है, तो वो आर्या राजें-, राजेंद्रन बनी है, अ, जो कि आपको पूछी जा सकती है, जो कि मात्र 22 साल की हैं। एक नंबर का क्वेश्चन है जो कि कंफर्म पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, एक नंबर का क्वेश्चन जो कि आपको कंफर्म पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। और ये आर्या राजेंद्रन I think सबको ही बताऊंगी, केरला से। नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष कौन, अ, पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी, ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आपको पूछा ही जाएगा कि नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष रेखा एस एम मेनन, सिरसा बंदला, सोमा मंडल या फिर, अ, जो है आपकी भावना कांत, कौन हो सकती है भाई? आपके स्क्रीन पे ही आंसर है, तो वो कौन हो जाएंगी, वो हो जाएंगी रेखा एम मेनन। ध्यान रखिएगा रेखा एम मेनन हो जाएंगी कौन, तो वो नास्कॉम की पहली महिला हो जाएंगी, अ, अध्यक्ष, जो कि आपको पूछा जा सकता है। एस्टैब्लिशमेंट मैंने पिछले वाले सेशंस में भी पढ़ा रखा है आपको, कब हो जाएगा, 1988। ध्यान रखिएगा एस्टैब्लिशमेंट पूछा जाएगा तो वो क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठासी। एक नंबर का क्वेश्चन है जो कि आपको बनता है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आपको बनेगा ही बनेगा, ठीक है। और बाकी अगर फुल फॉर्म पूछा जाता है तो आई थिंक सबको पता होगा, national association of software and service companies NASSCOM का फुल फॉर्म। स्टैब्लिशमेंट पूछा जाएगा तो 1988 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारत की सबसे युवा महिला पायलट कौन बनी? Who has become the youngest female pilot of India? Rekha Menon या फिर सिरसा बंदला, सोमा मंडल या फिर आयशा अजीज। तो जो सही आंसर हो जाएंगे वो कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगे आयशा अजीज। ध्यान रखिएगा, एक नंबर का क्वेश्चन जो कंफर्म आपको पूछा जाने वाला है। आगे बढ़ते हैं, माउंट अन्नपूर्णा को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? Who has become the first Indian women to scale Mount Annapurna? Rekha Menon, Sirsa Mandla, Priyanka Mohite या फिर आपका आयशा अजीज। तो जो सही आंसर हो जाएंगी वो कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगी प्रियंका मोहिते। ध्यान रखिएगा, प्रियंका मोहिते जो है माउंट अन्नपूर्णा को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, मैं एक बार फिर से कहूँगा, वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो इसे एंड तक देखिए और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और शेयर और सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, जो कि आपकी बिल्कुल फ्री वीडियो है। अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला और तीसरी भारतीय अमेरिकन, ध्यान रखिएगा, who has become the second Indian origin woman and third Indian American to go to into space? Rekha Menon, Sirsa Bandla, Priyanka Mohite या फिर आयशा अजीज। तो देखिए आप सबको एलिमिनेट कर सकते हैं। आयशा अजीज यंगेस्ट पायलट देख लिया और प्रियंका मोहिते माउंटेनियर हो गई। आपकी रेखा मेनन मैंने आपको बता दिया नास्कॉम, तो कौन बच रहा है? सिरसा बांदला। तो जो सही आंसर हो जाएंगी वो कौन जाएंगी? सिरसा बांदला। ध्यान रखिएगा, अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला पूछा जा सकता है आपको, एक नंबर का क्वेश्चन है। और थर्ड इंडो इंडियन अमेरिकन जो कि आपको पूछी जा सकती हैं वो कौन हो जाएंगी? सिरसा बंदला, जो कि एक नंबर का क्वेश्चन है। एक दिन के लिए उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन बनी? तो भाई कौन बनी है? सृष्टि गोस्वामी बनी है। ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। 2000 में उत्तराखंड की स्टैब्लिशमेंट हुई है। करंट में पूछा जाएगा सीएम कौन है तो वो हो जाएंगे पुष्कर सिंह धामी, ठीक है, ध्यान रखिएगा पुष्कर सिंह धामी सीएम हो जाएंगे। और लेफ्टिनेंट गुरमीत सिंह कौन हो जाएंगे? यहाँ के गवर्नर हो जाएंगे। गुरमीत सिंह पूछा जाएगा तो वो कौन हो जाएंगे? गवर्नर हो जाएंगे। कहाँ के? उत्तराखंड के। आगे बढ़ते हैं, एयर कैरियर की पहली महिला प्रमुख सीईओ कौन बनी? Who has become the first women chief CEO of an air carrier? Harpreet AD Singh, Pooja Devi, Gauri Sawant या फिर हिना जायसवाल। तो जो सही आंसर हो जाएंगे वो कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगे हरप्रीत एडी सिंह। हरप्रीत एडी सिंह जो है वो एयर कैरियर की पहली महिला सीईओ बन गई हैं, जो कि आपका एक नंबर का क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। Which women has become the first women fighter commander of India? Bharat की पहली महिला फाइटर कमांडर कौन बनी है? हरप्रीत एडी सिंह बनी है, शैलजा धामी बनी है, गौरी सावंत बनी है या फिर हिना जायसवाल बनी है। तो जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगी शैलजा धामी। ध्यान रखिएगा शैलजा धामी जो है वो आ, पहली महिला फाइटर कमांडर बनी, जो कि आपको पूछी जा सकती है। एक नंबर का क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, वायुसेना की पहली महिला फाइटर इंजीनियर कौन सी महिला बनी? Which women has become the first women fighter engineer of the air force? Harpreet AD Singh या फिर शैलजा धामी, गौरी सावंत या फिर हिना जायसवाल। वेरी इजी क्वेश्चन, कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगी हिना जायसवाल। ध्यान रखिएगा अगर पूछा जाएगा women fighter engineer of air force that is Heena Jaiswal. आगे बढ़ते हैं, देश की पहली महिला ट्रांसजेंडर चुनाव राजदूत, अगर आप डेली सीए मेरा देखते होंगे पिछले जो ईयर के ही क्वेश्चन में इसको ऐड किया जाएगा। Which women is the country's first transgender election ambassador, that is Gauri Sawant. कौन हो जाएंगे भाई? वो गौरी सावंत हो जाएंगे। एक नंबर का क्वेश्चन ये भी बनता है, पूछा जाता है आपको। Who is the first women to get Yudh Seva medal, very very important, ठीक है। युद्ध सेवा मेडल पाने वाली पहली महिला कौन है? बिना सोचे आप मिंटी अग्रवाल लगा दीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और ये को-, ये देखिए यहाँ से एक नंबर आपको बनना ही है, और जितने भी लोग देख रहे हैं सबको एक एक नंबर बनना है, ऐसा मत सोचिएगा, ठीक है। सबको कोई ना कोई उसके, अ, जो है फेजेस में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, may be more than one भी हो सकता है, ये एक तो बनेगा ही, एक से ज़्यादा भी बनेगा, ठीक है। कौन हो जाएंगे? मिंटी अग्रवाल, जो कि युद्ध सेवा मेडल पाने वाली पहली महिला भी बन चुकी हैं। सुप्रीम कोर्ट में जज बनने वाली पहली महिला वकील कौन है? Who is the first women lawyer to become a जज in the Supreme Court? Gauri Sawant, Indu Malhotra, Minty Agarwal या चंद्रानी मुर्मू। तो जो सही आंसर हो जाएंगी कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगी, अ, जो है इंदु मल्होत्रा। मिंटी अग्रवाल अभी देख लिया आपने मेडल, गौरी सावंत आपने देख लिया ट्रांसजेंडर, ठीक है, जो कि चुन-, इलेक्शन कमीशन के, अ, सॉरी, अ, इलेक्शन एम्बेसडर बनी, और चंद्रानी मुर्मू पे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनने वाला है, जो कि बीजेडी बीजू जनता दल पार्टी से बिलोंग करती हैं। आगे बनेगा तो उन क्वेश्चन पे ही, अ, इसका आंसर भी करेंगे हम, ठीक है। चलिए, सबसे युवा सांसद महिला कौन बनी? देखिए बन गया, तो आपको पता है सबसे युवा सांसद कौन है, तो कौन है? और उड़ीसा से ये, अ, एमपी हैं चंद्रानी मुर्मू, जो कि बीजू जनता दल पार्टी से हैं, तो ये भी ध्यान रखिएगा। सबसे यंगेस्ट एमपी पूछा जाएगा, that is Chandrani Murmu. सबसे यंगेस्ट मेयर पूछा जाएगा तो वो हो जाएंगे आपके आर्या राजेंद्रन, जो कि केरला से हैं। आगे बढ़ते हैं, भारतीय सेना की पहली महिला जज कौन सी महिला बनी? Which women has become the first women जज of the Indian army? Jyoti Sharma, Shivangi Singh, Minty Agarwal या फिर च-, अ, चंद्रानी मुर्मू। तो जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन हो जाएंगी? Jyoti Sharma. Jyoti Sharma first women जज of the Indian army, very very important, एक नंबर का क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, नौसेना की पहली महिला, अ, पायलट कौन बनी? Which, uh, which women has become the first women pilot of Indian navy? Jyoti Sharma, Shivangi Singh, Shivangi Joshi या फिर चंद्रानी मुर्मू। देखिए यहाँ से दो क्वेश्चन इन दोनों नामों पे बनेगा, दोनों ही मैं क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। न-, ज्योति शर्मा, चंद्रानी मुर्मू तो आपने एलिमिनेट ही कर लिया होगा। अब शिवांगी सिंह, शिवांगी जोशी में जो है आपका एक इसमें से आंसर है और दूसरा भी मैं यही बता दूंगा, ठीक है। Which women has become the first women pilot of the navy? नौसेना की पहली महिला पायलट कौन बनी है? तो वो कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगी शिवांगी जोशी। ध्यान रखिएगा शिवांगी जोशी जो है वो first women pilot of the navy जो आपको बन सकता है। जबकि शिवांगी सिंह पे क्वेश्चन क्या बनेगा कि भारत की पहली महिला फाइटर, अ, पहला, पहली महिला फाइटर पायलट कौन बनी है? तो वो कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगी आपकी शिवांगी सिंह, जो कि आपको पूछी जा सकती है। Who has become the first women fighter pilot in India, that is Shivangi Singh. आगे बढ़ते हैं, who has become the first women DIG of the Indian coast guard? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अ, पहली भारतीय तटरक्षक बल की महिला आईडीजी कौन बनी है भाई? अ, भावना कांत, शिवांगी सिंह, शिवांगी जोशी या फिर नुपुर कुलश्रेष्ठ। तो जो सही आंसर हो जाएंगी वो कौन हो जाएंगी? वो हो जाएंगी नुपुर कुलश्रेष्ठ। जबकि एक नंबर का क्वेश्चन यहाँ से ये बनना ही बनना है कि जो है कि डीआईजी कौन है इंडियन कोस्ट गार्ड की, तो वो कौन हो जाएंगे? नुपुर कुलश्रेष्ठ। एक नंबर का क्वेश्चन जो कि पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। भारत की पहली महिला ambulance driver very very important कौन हो जाएंगे भाई? एम वीर लक्ष्मी। ये पूछा गया है आपको, हंड्रेड परसेंट पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। एम वीर लक्ष्मी कौन हो जाएंगी? भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर हैं जो कि आपको पूछी जा सकती हैं। आगे बढ़ते हैं। भारत की पहली महिला लड़ाकू विमान पायलट कौन बनी? Who has become the first women fighter of aircraft pilot of India? Bhavna Kant, Meenakshi Lekhi, Veer Lakshmi या फिर नुपुर कुलश्रेष्ठ। तो एलिमिनेट दो ऑप्शन करके जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएंगी भावना कांत। ठीक है, मीनाक्षी लेखी पे भी भाई क्वेश्चन बनाएंगे अभी हम। गणतंत्र दिवस में परेड में शामिल होने देश की पहली महिला फाइटर पायलट कौन बनी? ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। Who has become the first women fighter pilot of the country to participate in the Republic Day parade? Bhavna Kant, Meenakshi Lekhi, M Veer Lakshmi या हिना जायसवाल। तो जो सही आंसर हो जाएगा वो भी कौन हो जाएंगी? भावना कांत हो जाएंगी। जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस चालक कौन सी महिला बनी है? Who which became the which women has became the first women bus driver of Jammu and Kashmir? Gauri Sawant, Renuka Singh, Pooja Devi या हिना जायसवाल। तो जो सही आंसर हो जाएंगी वो कौन हो जाएंगी? That is Pooja Devi. एक नंबर का क्वेश्चन ये भी आपको पूछा जा सकता है। ये भी देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि World Trade Organization which women has became the first women director of WTO, जिसकी स्टैब्लिशमेंट 1995 में हुई है। ठीक है, जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा। वो कौन हो जाएंगे? लॉरेल हबर्ट, काजा कलास या फिर नागोजी कांजो इवेला या फिर जीएस लक्ष्मी। तो जो सही आंसर हो जाएंगी वो हो जाएंगी आपकी नागोजी कांजा इवेला। जबकि जीएस लक्ष्मी पूछा जाएगा तो पहली भारतीय हैं जो कि पुरुषों के क्रिकेटर में रेफरी बनी है। तो एक नंबर का क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, कंफर्म पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, ये बनेगा ही बनेगा। जबकि इस क्वेश्चन का अगर आंसर पूछा जाएगा वो कौन हो जाएगा? तो वो हो जाएंगे आपकी नागोजी कांजा इवेला। ध्यान रखिएगा 1995 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई। जबकि लॉरेन हबर्ड I think सबको पता होगा कि अभी आपने टोक्यो ओलंपिक देखा होगा। अगर पूछा जाएगा कि पहले ट्रांसजेंडर पार्टिसिपेट करने वाले कौन हो जाएंगे तो वो लॉरेल हबर्ड ही हो जाएंगे। एक नंबर का क्वेश्चन है, very very important. First transgender in Tokyo Olympic या in Olympics that is Laurel Hubbard. ये भी हंड्रेड परसेंट पूछेगा क्वेश्चन। फर्स्ट ट्रांसजेंडर ध्यान रखिएगा in Olympic that is Laurel Hubbard, जो कि वेट लिफ्टर हैं। एक नंबर का क्वेश्चन है। जबकि इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा नागोजी कांजो इवेला। ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की महिला निदेशक। Who has became the first female president of Tanzania? Tanzania की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? Laurel Hubbard, Kaja Kallas, GS Lakshmi या फिर समिता सुलू हसन, सॉरी सामिया सुलू हसन। तो जो सही आंसर हो जाएंगी वो हो जाएंगी सामिया सुलू हसन, जो कि तंजानिया की महिला राष्ट्रपति बन गई। एक नंबर का क्वेश्चन जो कि आपको पूछा जा सकता है। ओलंपिक में हिस्सा लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला कौन सी है? देखिए कुछ सोचना ही नहीं है अब आपको, आप क्या करेंगे, क्वेश्चन का आंसर लगाएंगे लॉरेन हबर्ड, जो कि आपको को अभी जस्ट मैंने बताया भी था। न्यूजीलैंड की पहली भारतीय मूल की महिला मंत्री कौन बनी? ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है। Who has first Indian origin minister of women in New Zealand? Laurel Hubbard, Priyanka Radhakrishnan, GS Lakshmi या सामिया सुलू। तो जो सही आंसर हो जाएंगी वो हो जाएंगी प्रियंका राधाकृष्णन। ध्यान रखिएगा एक नंबर का क्वेश्चन। जबकि अगर पूछा जाएगा कि भाई न्यूजीलैंड की पीएम का, पीएम के बारे में तो वो भी आपको पूछा जा सकता है, एक नंबर का, वो भी भाई फीमेल ही है, एक नंबर का क्वेश्चन बनेगा अगर बनता है तब आप वहाँ पे भी जो है इस क्वेश्चन का आंसर आपको पूछा जाएगा, मे भी आपको पूछा जा सकता है, एक नंबर का क्वेश्चन वो भी आपको बनाया जा सकता है कि भाई न्यूजीलैंड की पीएम अगर पूछा जाएगा तो वो कौन है, तो वो हो जाएंगी जसिंदा अर्दन। ये भी ध्यान रखिएगा। न्यूजीलैंड आपका वीज़ा वुडलैंड सैटेलाइट भी बना रहा है, वो भी ध्यान रखिएगा, जो कि आपको पूछा जा सकता है, जो कि वुडन सैटेलाइट होगा। जबकि पहला वुडन सैटेलाइट किसने बनाया, तो वो बनाया है आपका जापान ने, ठीक है। Who is the first female astronaut of UAE? UAE ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 100% पूछा जाने वाला क्वेश्चन कि यूएई की पहली महिला प्रधानमंत्री, सॉरी अंतरिक्ष यात्री कौन है? नौरा अल मातोसी या फिर प्रियंका राधाकृष्णन या फिर आपका जो है जीएस लक्ष्मी या फिर सामिया सुलूहू हसन। तो क्लियर है आपके स्क्रीन पे, वो कौन हो जाएंगे? नौरा अल मात्रोसी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक नंबर का क्वेश्चन। यूएसए राष्ट्रपति चुनाव लड़ने वाली पहली हिंदू महिला कौन सी है? Who is the first Hindu women to contest USA presidential election? Nora Ali Matroshi, Martha Koum, GS Lakshmi या तुलसी गैबर्ड। तो जो सही आंसर हो जाएंगी वो हो जाएंगी आपकी तुलसी गैबर्ड। ये भी एक नंबर का क्वेश्चन है। केन्या की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी? Who has become the first female chief justice of Kenya? Nora Al Matrooshi या फिर मार्था कोम या फिर जीएस लक्ष्मी या Tulsi Gabbard. Very easy, Martha Koome कौन हो जाएंगी? केन्या की पहली मुख्य न्यायाधीश बनी है, महिला मुख्य न्यायाधीश, जो कि आपको पूछी जा सकती है। और मेलबोर्न क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? Who has become the first women president of Melbourne Cricket Club? Nora Al Matrooshi, Martha Koum, Clare Connor या फिर तुलसी गैबर्ड। तो जो बिल्कुल इजी है क्लेयर कोनोर, ध्यान रखिएगा। और एक क्लेयर पोलोशोक करके भी हैं जो कि आपको पूछी जा सकती है। First female umpire in male cricket, अगर पूछा जाएगा कि मेल क्रिकेट में फर्स्ट फीमेल अंपायर कौन है, that is also Claire Polosak. वो भी एक नंबर का क्वेश्चन है जो कि आपको पूछी जा सकती है। आगे बढ़ते हैं। Who has become the first female president of European Commission? ठीक है, यूरोपियन कमीशन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? नोरा अल मात्रोशी बनी है, मार्था कुम या फिर उर्सुला फॉन डे लैनी या फिर तुलसी गैबर्ड। तो जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएंगे उर्सुला फैंडे फैंडे लैनी करके हैं, वो यूरोपियन यूनियन यूरोपियन कमीशन की जो है फीमेल प्रेसिडेंट बनी है, फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट है, वो भी आपको पूछा जा सकता है। जैसे डब्ल्यू टी ओ पूछा जा सकता है, वर्ल्ड वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन पूछा जा सकता है, इसी तरह ये भी पूछा जा सकता है। Who has become the youngest woman to cross the Atlantic Ocean? ये भी बढ़िया क्वेश्चन है भाई। अंटार्कटिक महासागर पार करने वाली सबसे कम उम्र की महिला कौन बन गई है? नोरा बन गई है, मार्था कुम है, जैस्मिन हैरिस है या फिर जीएस लक्ष्मी है। तो जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन हो जाएंगी? That is Jasmine Harris, ठीक है, जिन्होंने जो है क्रॉस किया अंटार्कटिक ओशन। ये भी एक नंबर का क्वेश्चन है जो कि आपको पूछा जा सकता है। अभी देखिए जस्ट ये क्वेश्चन भी मैंने पूछा था आपको, आई थिंक मैंने बताया था एक्स्ट्रा डिटेल्स में कि आईसीसी मैच रेफरी के अंतर्राष्ट्रीय पैनल में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला कौन है। बिना सोचे आप आंसर लगा देंगे जी एस लक्ष्मी, क्योंकि मैं लगातार इनको बताते ही आ रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान की पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल कौन बनी है? आ, नोरा बनी है, निगार जौहर बनी है, जैस्मिन हैरिस या फिर जिस, आ, जो है जी एस लक्ष्मी। तो जो सही आंसर हो जाएगा वो निगार जौहर। करंट अफेयर के सेशन में मैंने पढ़ा भी रखा है। Who has become the first woman lieutenant general of Pakistan, that is Nigar Johar. आगे बढ़ते हैं।
अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति कौन बनी? वेरी वेरी इजी भाई, आई थिंक सबको ही पता होगा कौन हो जाएंगी, कमला हैरिस हो जाएंगे फोर्टी नाइन्थ नंबर की। इनकी किताबें भी मैंने कल ही बताई हैं आपको, तो कल वाला सेशन आपने देखा होगा तो किताबें भी जरूर देखा होगा, ठीक है। तो इतने आपको फर्स्ट फीमेल आपका जो सेशन था जिसमें मुझे नाम मिले, और भी नाम मैं जल्दी ऐड कर दूंगा जैसे ही अपडेट होता है। तो उम्मीद करता हूँ इस सेशन आपको अच्छा लगा होगा। बस यही कहूँगा, सेशन अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और वीडियोस को जरूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और थैंक यू सो मच आज का सेशन देखने के लिए। ऐसे इंपॉर्टेंट सेशंस मैं आपको प्रेजेंट करते रहूँगा, एग्जाम तक आपके जितने भी ऐसे इंपॉर्टेंट सेशंस हैं वो मैं आपको प्रेजेंट करते रहूँगा। और आ, मैं यही कहूँगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियोज़ को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और इसके अलावा आपको पता है अनअकैडमी पे मेरी फ्री क्लासेस चलती हैं, जहाँ पे आपको मेरे बहुत सारे फ्री बैच कोर्सेज देखने को मिल रहे हैं, बहुत सारी फ्री क्लासेस देखने को मिल रही हैं। तो आप जरूर जाके अनअकैडमी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए, जहाँ पे आपको ऑफ भी मिल रहा है। एक से तीन तारीख तक अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ट्वेंटी टू परसेंट ऑफ मिल रहा है। कोड यूज़ करना है आपको विमलेश एट द रेट फोर्टीन, ठीक है। प्लस बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, बेनिफिट्स लाइक अगर आप प्लस लेते हैं तो कंप्लीट सिलेबस, सबलेट डॉक्यूमेंट सेशंस हो गए, अनलिमिटेड ई नोट्स हो गए, ये सारे आपको बेनिफिट्स मिल रहे हैं वहाँ पे। अभ्यास railways group D batch course fifth तारीख फिफ्थ जन से स्टार्ट हो रहा है आपको, लक्ष्य है फिफ्थ जन से स्टार्ट हो रहा है, यानी बहुत सारे बैच कोर्सेज, मोस्टली बैच कोर्सेज में मैं देखूंगा। रेज हैंड का ऑप्शन है जहाँ पे हैंड रेज करके आप जो है कि अपने जो भी डाउट्स हैं वहाँ पे क्लियर कर सकते हैं क्लास में। और रेलवे सब्सक्रिप्शन अगर लेना है वन मंथ से सिक्स मंथ तक के ऑप्शन है, कोड सेम होगा आपका विमलेश एट द रेट फोर्टीन, और जिससे आपको आज अगर लेते हैं तो थर्टी टू परसेंट तक का डिस्काउंट मिल जाएगा, twenty, twenty two percent from the code and ten percent from the coins, ठीक है। तो अगर आप चाहें तो आप ले भी सकते हैं। उसके अलावा आप ऑल सेट हो जाएंगे एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए, प्लस फ्री क्लासेस भी वहाँ पे चलाई जा रही हैं। तो thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिए, मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट सेशन में।